और फाइनली मनुभाकर ने इतिहास बना दिया, जी हाँ वो इतिहास में पहली ऐसी भारती खिलारी बन गई है जो एक ही उलम्पिक के अंदर दो मेडल जीत के लिए के आई है, इससे पहले मनुभाकर ने 28 तारीक को 10 मीटर एर पिस्टल में इंडिविजबल महिलाओं के इससे पहले कि इतिहास में देखा जाए तो ब्रिटिस इंडिया के दौरान 1900 के ओलम्पिक में ब्रिटिस मूल के खिलारी थे Mr. Norman Pichard, जिन्होंने 200 मेटर रेस में और 200 मेटर हडल में यानि कि 200 मेटर की फराटा दौर और 200 मेटर की बादा दौर में इस सिल्वर मेडल जीता और उन्होंने भी 2 मेडल दीता था, लुकिन ये dengan इंडिया की बात है, इंडिया इंडिया के बात, 1947 की बात, जब इंडिया के किसी खिलारी ने 2 मेडल एकी पिलापिक में जीते हैं तो ये सेलिवेशन का वक्त है, ये वक्त है जब हम अपने समी खिलाडी को पुरसाहिद करें और मनुवाकर जैसी खिलाडियों को सेल्यूट करें आपको ये वीडियो कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में लिखके बताईए अगर आप ऐसे ही बहतरिन वीडियो चाहते हैं, फाइनांस पे, एजुकेशन से या किसी भी शेत्र से लेटेट जिसमें आपका इंडरेस्ट है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखके बताईए हमारी कोशिश रहेगी कि उसे अगले 24 घंटों के अंदर आपके लिए बहतरिन वीडियो के रूप में पस्तूट किया जाए अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो प्लीज सब्स्ट्राइब करना मत भूलिएगा इस से मुझे पसान मिलता है, वीडियो पसंद आये हो, तो लाइक कीजिए। ध्यान रखिए, आपके एक वीडियो शेरिंग से ना जाने कितने लोगों के जिन्दगी बदल सकती है। मिलता हूँ ऐसे ही वेहतरी वीडियो में एक वार फिर से, तब तक के लिए आपको नमस्कार, जैहिन, बंदे मात्रा